जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम बाबा रामदास और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं Dadda Ki Khari Khari। मैं आज की वीडियो साहब एक सत्य कथा, ट्रू स्टोरी के साथ शुरू कर रहा हूं। बात है नब्बे के दशक की, मतलब रही होगी करीब पंचानवे छियानवे के आसपास, हाँ 95, 96, 97 की। मैं उन दिनों SAI में कोच हुआ करता था। पोस्टिंग थी मेरी बनारस में, यूपी कॉलेज, उदय प्रताप कॉलेज वाराणसी में। तो वहां पे हमारा SAI का सेंटर हुआ करता था। तो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की एक स्कीम होती थी NSTC, national search talent contest. उसमें यह था कि राष्ट्रीय स्तर पे टैलेंटेड बच्चों को, मतलब स्कूली लेवल के बच्चों को छांट के जो है उनको ट्रेनिंग दी जाती थी और स्कूलों में सेंटर बनाए गए थे। दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के बच्चे हुआ करते थे, शायद सातवीं आठवीं के भी होते थे। तो ऐसा ही एक सेंटर एनएसटीसी का चलता था उदय प्रताप कॉलेज में। देश भर में इस तरह सेंटर चला करते थे, शायद पचास साठ या सौ से ज्यादा सेंटर्स थे। उसी तरह एक और स्कीम होती थी उस जमाने में, एसएजी, स्पेशल एरिया गेम्स। कुछ खास एरियाज में कुछ गेम्स पनपती हैं, जैसे तीरंदाजी जो है वो जो है, है ना, वो ट्राइबल एरियाज में जहां भील रहते हैं उनका एक पारंपरिक ये खेल है, उनमें पारंपरिक प्रतिभा होती है एकदम नैसर्गिक। तो स्पेशल एरिया गेम्स। उसी तरह आपको मतलब झारखंड में रांची साइड में हॉकी का बहुत ज्यादा टैलेंट था। ऐसे कुछ स्पेसिफिक एरियाज में स्पेसिफिक टैलेंट्स होते हैं, तो उनके लिए भी ऐसी ही एक स्कीम चला करती थी। तो आज हम बात कर रहे हैं एनएसटीसी की। तो एनएसटीसी का सेंटर था साहब Uday Pratap college, UP college Varanasi में। तो उस दौरान क्या हुआ कि SAI में कुछ केंद्र सरकार की में कुछ नीतियों की वजह से या जैसे भी अचानक बहुत बड़ा एक फाइनेंशियल क्राइसिस आ गया और ये हालत हो गई थी केंद्र सरकार की कि सरकार सरकार के पास कर्मचारियों को देने के लिए तनख्वाह के तक के पैसे नहीं थे। और एनएसटीसी में एक सेंटर का जो मंथली जो बजट होता था वो पाँच छह लाख रुपए हुआ करता था। और ये पुराने जमाने की बात है, नब्बे पंचानवे के समय की बात है। उस जमाने का जो छह लाख रुपए है आज का साठ लाख के बराबर हो गया। तो ये मंथली बजट होता था, हर महीने और सौ पचास बच्चे अगर एक सेंटर में हैं तो हर प्रतिदिन की डाइट का जो खर्चा था वो बच्चों को वो सेंटर से SAI देती थी और लोकल जो कॉलेज का एडमिनिस्ट्रेशन था वो मेस चलाता था। तो अब कॉलेज का principal was the whole sole in charge of this scheme along with the coaches.
तो कोचेस का काम होता था ट्रेनिंग देना और प्रिंसिपल और जो कॉलेज स्टाफ होता था, स्कूल स्टाफ हो, स्टाफ होता था, उसका काम होता था बच्चों के रहने और खाने की डाइट की व्यवस्था करना। डाइट में कोचेस सिर्फ देखरेख करते थे, कोचेस का कोई से नहीं था। तो मुझे याद है उस जमाने में आ, मेरी पोस्टिंग तो खैर बाद में हुई थी, एनएसटीसी की ये स्कीम पहले बंद हो गई थी, मेरे आने से पहले एनएसटीसी की स्कीम बंद हो चुकी थी, कुछ गिने चुने दो चार बच्चे रह गए थे बस। तो हॉकी, एथलेटिक्स, इस टाइप की गेम्स थी यूपी कॉलेज में। तो हुआ क्या कि सब जब क्राइसिस हुआ तो पैसे एक महीना जो है कॉलेज के नहीं आए। अब सब मंथली बिल है छह लाख रुपया। तो प्रिंसिपल क्या करता था, किसी एक लोकल जो राशन की दुकान है वहां से राशन खरीद के लाते थे, मंथली एक बार पेमेंट करते थे, वहां खाता चलता था कॉलेज का। तो जब एक महीना पैसे नहीं आए तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ा, चलो अगले महीने आ जाएंगे। अगले महीने भी पैसे नहीं आए तो दिक्कत हुई, भाई दुकानदार तो अपने पैसे मांगेगा ना। तो दूसरे महीने भी पैसे नहीं आए तो तीसरे महीने सब लोगों ने चीखना चिल्लाना शुरू किया, दुकानदारों ने प्रिंसिपल को। प्रिंसिपल बार बार चिट्ठी लिखते थे, एक बार जाके दिल्ली होके भी आए, अरे भैया पैसे भेजो, क्या कर रहे हो, इतने बच्चों को मुझे खिलाना है, मेरी जिम्मेवारी है। तो दो तीन महीने तो प्रिंसिपल अपने लोकल लेवल के मैनेजमेंट पे अपने सोर्सेस से किसी तरह मैनेज करते रहे। जब चौथे महीने भी पैसे नहीं आए तो फिर क्या की, एक्सपेंसेस कट होने लग गए। एक्सपेंसेस कट होने लग गए मतलब जैसे मक्खन, दूध, अंडा, मीट, चिकन, है ना, इस प्रकार की जो महंगी डाइट्स थी वो धीरे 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 धीरे, जैसे सबसे पहले चिकन बंद हुआ, फिर पनीर बंद हो गया, फिर मक्खन बंद हो गया, अंडे बंद हो गए, होते होते एक स्टेज ऐसी आ गई, लगातार पाँच छह महीने तक ये क्राइसिस चलता रहा और एक स्टेज ऐसी आ गई कि सिर्फ दाल और रोटी खिला के बच्चे हॉस्टल में रखे जाने लगे। SAI की जो डाइट बनी थी वो बहुत हमेशा से बहुत अच्छी रही है, मतलब इतना पैसा SAI भेजती है कि बच्चा उतने पैसे की अगर सचमुच डाइट खिला दी जाए तो खा नहीं सकता। उस जमाने में भी सौ डेढ़ सौ रुपए की डाइट हुआ करती थी, मुझे एग्जैक्ट अमाउंट तो याद नहीं है, पर एक सौ बीस रुपए के आसपास की डाइट उस जमाने में थी, जबकि बहुत सस्ता जमाना था।
तो साहब दाल रोटी खिला के, अब कोच तो सब पूरी जबा के ट्रेनिंग करा रहा है, बच्चे दाल रोटी खा के जिंदा है, मतलब बच्चों का बहुत बुरा हाल हो गया था। अंत में कोचेज ने ट्रेनिंग कम कर दी थी, ट्रेनिंग करानी बंद कर दी थी। बच्चे अपने घरों से पैसे ला के किसी तरह एक गिलास दूध, दो अंडे खा रहे थे, ये स्थिति आ गई थी। तो सब छह सात महीने बाद फिर कुछ पैसे आए SAI के पास। तो मुझे याद है, मुझे कोचेज ने ये पूरा किस्सा बताया था कि प्रिंसिपल साहब गए दिल्ली, तो वहां से पैसा सैंक्शन हुआ, रिलीज हुआ। तो रिलीज हुआ तो जो अधिकारीगण थे SAI के, उन्होंने कहा कि ये छः लाख रुपया रिलीज हुआ है, हाँ जी, पर आप तो पिछले छः महीने से दाल रोटी खिला रहे हो बच्चों को, तो जो 120 रुपए की डाइट है आप तो 20 रुपए भी नहीं खर्च कर रहे, दाल रोटी में तो 20 रुपए लगते हैं, तो काय के 120 रुपए आपको दिए जाएं? भाई जब आपने खिलाई दाल रोटी है तो आपको तो 20 रुपए मिलना चाहिए ना पर डे, पर चाइल्ड। तो साहब ये तय हुआ कि चलो 20 नहीं 60 रुपए दे दो। तो वहां से साहब 6 लाख रुपए, मतलब मैं ये स्पेसिफिक अमाउंट नहीं है, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, पर अमाउंट लगभग इतना ही था। तो साहब SAI ने 6 लाख रुपया रिलीज किया, प्रिंसिपल साहब के हाथ में आया, मतलब SAI ने मान लीजिए 100 रुपया रिलीज किया, प्रिंसिपल साहब के हाथ में आया 50 रुपया। उस 50 रुपये में से 20 रुपया जो दुकानदार का बिल था मार्केट का, वो 20 रुपया पेमेंट हुआ, 30 रुपया या 20 रुपया प्रिंसिपल साहब ने या कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन ने अपनी जेब में रख लिया। बच्चों को टीबी हो गई, भूखे मर गए बच्चे। ये एकदम सत्य कथा है। उस जमाने के खिलाड़ी और उस जमाने के कोचेस मेरे इस बात को तस्दीक कर देंगे, हामी भर देंगे कि हाँ ऐसा हुआ था। तो अब 2-4 महीने 6 महीने के जो बिल्स थे वो पेंडिंग थे, वो रिलीज हो गए। तो SAI को एक बात समझ में आई कि यार हर महीने के महीने पैसे देने में तो कोई फायदा नहीं है, हमें तो कोई फायदा है नहीं, खिलाड़ी को ना फायदा है। 6 महीने बाद अगर पैसा दिया जाए तो फायदा ही फायदा। तो फिर तब SAI ने एक ढर्रा बना लिया कि आज का बिल 6 महीने बाद रिलीज करेंगे, और प्रिंसिपल को इशारा कर दिया गया कि तुम जैसे दाल रोटी खिला रहे हो खिलाते रहो, तुम 120 रुपए की डाइट में 20 रुपया खर्च करते रहो।
सौ रुपया हम मैनेज कर लेंगे, बीस रुपये में तुम बच्चों को दाल रोटी खिलाते रहो। और इस तरीके से साल डेढ़ साल तक एनएसटीसी की वो स्कीम चली। और फिर जब बच्चों को टीबी हो गई, कुछ बच्चों को, बच्चे जब प्रैक्टिस के दौरान मुंह से खून फेंकने लग गए, तो धीरे धीरे स्कीम बंद हो गई। सब ये सच्ची कहानी है। कुछ लोगों को मेरी ये कहानी सुन के आज के वर्तमान ऑफिशियल्स को या पुराने लोगों को बहुत बुरा लगेगा, परंतु ये एक सच्ची कहानी है। बहुत मेरा चैनल कुख्यात है, Dadda Ki Khari Khari मेरे चैनल का नाम है। मुझे किसी को खुश नहीं करना है, इसलिए मैं बहुत कड़वी सच्चाइयां बोल देता हूं। तो सब ये तो थी उन्नीस सौ नब्बे वाले दशक की कहानी। अब आज ऐसी ही एक कहानी फिर रिपीट हो रही है। तो साहब हुआ ये कि हमारी so called Olympic champion Vinesh Phogat and Bajrang Punia and gang धरनाजीवी, इन्होंने जंतर मंतर पे दिया धरना। ये मारी गेलिया तो न्यू न्यू हो गया, मारे हम तो लुट गए, हाय मैं बर्बाद हो गई, मारी तो जी न्यू कर दिया, मारी गेलिया न्यू कर दिया, और मारा प्रेसिडेंट तो फिल्मी विलन है, फिल्मों में जैसे विलन नहीं दिखाते अमरीश पुरी, हाय हमने बचा लो, हम तक कुश्ती को बचान खातिर आए हैं, है ना। रातों को एक मसीहा निकलता है जिसे लोग शहंशाह कहते हैं, तो ये दो मसीहा प्रकट हुए जी, हम तो कुश्ती न बचाएंगे। कुश्ती को ब-, को बचाने के लिए इन्होंने धरना दिया जंतर मंतर पे, और कुश्ती का Camp सोनीपत से, आ, सॉरी लखनऊ से उठा के बहालगढ़ ले आए, क्योंकि लखनऊ में तो अड्डा चल रहा था ना, वो कौन सा, वो जीबी रोड टाइप, इनके अनुसार मारा Camp तो ही बहालगढ़ लग गया। तो साहब Camp लग गया है बहालगढ़। Asian चैंपियनशिप की टीम जानी है, चालीस लड़कियों का नाम है Camp में, पांच दिन हो गए Camp लग को लगे हुए। Asian चैंपियनशिप से पहले मात्र सोलह या अठारह ऐसे ही कुछ दिन का Camp लगा है। एक लड़के की, एक पहलवान की डाइट है बारह सौ रुपया प्लस छह सौ सात सौ रुपया स्पेशल डाइट, लगभग सात सौ रुपया एवरेज मान लो, उन्नीस सौ दो हजार रुपये पर डे की डाइट का पैसा Tax Payers मनी से सरकार देती है। दो हजार रुपये एक पहलवान की डाइट।
चालीस लड़कियां Camp में हैं, उसी तरह चालीस फ्री स्टाइल के लड़के हैं, चालीस ग्रीको रोमन वाले हैं। और इसके अलावा करीब हर टीम के साथ लगभग चार छह कोचेज और चार छह सपोर्टिंग स्टाफ। लड़कियों के Camp में चालीस में से अब तक सिर्फ चार लड़कियों ने रिपोर्ट किया है, कोई लड़की Camp में नहीं आई। सरकार एक लड़की का दो हजार रुपए दे रही है। अब भगवान जानता है SAI में कितने लोगों की हाजिरी लग रही है। तो जब सिर्फ चार लड़कियां Camp में आई, छत्तीस, अच्छा जो लड़कियां टीम में हैं उनमें से एक नहीं आई जिन्होंने Asian चैंपियनशिप लड़नी है ना। अरे तुम्हारी तैयारी के लिए Camp लगा है बालगढ़ में। लखनऊ तो चलो साहब बहुत खराब सेंटर था, वहां तो अमरीश पुरी अत्याचार करता था। बालगढ़ में तो तुम सुरक्षित हो। तो बालगढ़ में जो लड़कियां टीम में हैं उनमें से एक भी Camp में नहीं आई, सब अपने घर रह रही हैं। हम तो जी अपने सेंटर पे ट्रेनिंग कर रही है। तो SAI ने इज्जत बताने खातिर कह दी कोच से, अरे यार हाजिरी उजरी लगवा दो, फर्जी हाजिरी लगा दो, तो सब फर्जी हाजिरी लग रही है। और एक बच्चे की डाइट का दो हजार रुपये मिलता है ना, सिर्फ चार आदमी का खाना बन रहा है Camp में, छत्तीस का नहीं बन रहा है। छत्तीस Camp में रोटी नहीं खा रही। डाइट दो हजार रुपये पर डे है, कितने लाख रुपए हो गए आप इसका अंदाजा आप लगा लेना। बालगढ़ में Camp लगता है, अस्सी परसेंट पहलवान लोकल हरियाणा के हैं, सोनीपत तक के, उसमें से आधे से ज्यादा Camp में रोटी नहीं खाते, Camp की डाइट नहीं लेते, अपना घर प्रैक्टिस करते हैं। घर मतलब प्रैक्टिस करके आते हैं, सुबह आते हैं, प्रैक्टिस करके चले जाते हैं, शाम को आते हैं। तो अब कितना पैसा पर डे बच रहा है? स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के डीजी साहब, आपको इस अंधी पीसे कुत्ता चाटे व्यवस्था जो SAI में चल रही है बालगढ़ Camp में, इसकी कोई जानकारी है? हाँ जी, मिस्टर अनुराग ठाकुर, खेल मंत्री, आपकी नाक के नीचे बालगढ़ का Camp चल रहा है। सर, आपको इस Camp के क्रियाकलाप की कोई जानकारी है? Tax Payers मनी से, मेरे आपकी जेब से जो टैक्स इकट्ठा किया जाता है, उस पैसे से एक पहलवान की दो हजार रुपए की डाइट।
क्लेम की जा रही है, भारत सरकार दे रही है, वो पैसा किसकी जेब में जा रहा है? आधे से ज्यादा, जैसे छत्तीस में से चालीस में से सिर्फ चार लड़कियां Camp में आई, छत्तीस आई नहीं। तो पैसे तो सबके दो हजार आ रहे हैं, दो हजार रुपये पर डे पर चाइल्ड। तो सब कितने पहलवान की, की डाइट बन रही है, कितना किसकी जेब में जा रहा है। जिस जिस जो सप्लायर है, जो राशन सप्लाई कर रहा है, दूध, मीट, अंडे, ब्रेड और पूरा खाना पीना, स्पेशल डाइट, कितना बिल बन रहा है, कितने लोग एक्चुअली खा रहे हैं। इसीलिए बालगढ़ में Camp लगाया जाता है। अगर यही Camp पटियाले में लगा होता ना, या यही Camp गांधीनगर में लगा होता, तो घर से आने जाने वाली व्यवस्था बंद हो जाएगी ना। हाँ जी, तब कोई अपने घर से बेंगलोर तो जाएगा नहीं रोज प्रैक्टिस करने, तब तो बेंगलोर में टिक के रहेंगे ना सारे लड़के Camp पर। तो सब स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया को सूट करता है कि बालगढ़ में Camp लगे, सब लड़के अपने घर से आए जाए प्रैक्टिस करें और हम दो हजार रुपया पर पहलवान अपनी जेब में डालते रहें। अगर ऐसा नहीं है तो स्पष्टीकरण दो भाई। हमने, हमारी एक ऑब्जर्वेशन है, हमने बता दी कि बालगढ़ Camp इसलिए लगाए जाते हैं, पहलवानों को भी सूट करता है, अपने घर रह के पहलवानी कर रहे हैं, SAI को भी सूट करता है। फेडरेशन जो इन इन चीजों पे निगाह रखती है, अपनी मर्जी से एडमिनिस्ट्रेशन करती है, अपनी मर्जी से डिसिप्लिन मेंटेन करती है और जब सख्ती करती है तो फेडरेशन सबको बहुत बुरी लगती है। इसलिए फेडरेशन को फ्रिज में धर दो, ठंडे बस्ते में डाल दो। ओवरसाइट कमेटी को एक जांच दे रखी है, चार हफ्ते के लिए जांच दी थी, तीन महीने निकाल दिए। स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की एक ओवरसाइट कमेटी है जो कि Wrestling federation of India के सारे क्रियाकलाप इसी तरह अंधी पीस रही है, कुत्ते चाट रहे हैं। Rome जल रहा है, ओवरसाइट कमेटी वाला नीरो, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया का नीरो बांसुरी बजा रहा है। पहलवानी गई चूल्हे भाड़ में। आप बताओ ना, नेशनल Camp लगा है, Asian चैंपियनशिप में टीम जानी है, चालीस में से छत्तीस लड़कियों ने Camp में रिपोर्ट ही नहीं किया। अच्छा, ये Camp अगर लखनऊ में रहा होता तो क्या यही अंधेर गर्दी होती क्या? आप बताइए मुझे।
मैं ये सवाल सारे कुश्ती जगत से, सभी श्रोताओं से और सभी पहलवानों से और उनके पेरेंट्स से पूछ रहा हूं कि अगर ये Camp पटियाले में लगा होता तो क्या इसी तरह ये सारी लड़कियां Camp में आने से मना कर देती? क्या SAI के पास कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है, ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है कि इनको डिसिप्लिन में रख सकें? इसीलिए आप लोगों को Wrestling federation of India बहुत बुरी लगती है, क्योंकि Braj Bhushan sharan singh एक स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनेरियन है और पूरे डिपार्टमेंट को, पूरे कुश्ती जगत को अनुशासन की डोर में बांध के रखता है, इसलिए बहुत बुरा है। अच्छा, अब तो अनुशासन के कोई डोर है नहीं, तो क्या हालत हो गई। और उसने बोला नाई रे नाई कितने बाल, बोला भाई क्यों घबरा हुआ, तेरे सामने नहीं आऊंगे, आ जाएगा Asian चैंपियनशिप का रिजल्ट। या अगले एक साल में आपने ये जो तीन महीने खराब किए हैं ना रेसलिंग फेडरेशन के ऑफ इंडिया के, जो कुश्ती जगत के, उसका रिजल्ट अगले नौ महीने में देख लेना आप। एक और खबर है कि ये दोनों जीजा साली जो हैं, ये एक पता नहीं कहाँ उज्बेकिस्तान का जाके, एक जाओगा उज्बेकिस्तान प्रैक्टिस करने और उसकी साली विनेश फोगाट जाएगी पोलैंड प्रैक्टिस करने। विनेश फोगाट है तिरपन किलो की पहलवान, Tax Payers मनी TOPS के पैसे से जाएगी प्रैक्टिस करने। हालांकि अभी अगले नौ महीने तक कोई कंपटीशन नहीं है, सितंबर में है Asian गेम्स और वर्ल्ड चैंपियनशिप्स। पर इन दोनों ने कहा जी हमको थोड़ा मूड फ्रेश करने के लिए पोलैंड और उधर भेज दो, किर्गिस्तान कजाकिस्तान ऐसी कहीं भेजा है। तो सब विनेश फोगाट जी अपनी Sparring Partner लेके जा रही हैं। कौन? अपनी बहन, मतलब बजरंग की पत्नी, धर्म पत्नी जी। ये खुद तिरपन किलो की है, वो तिरसठ किलो की है, दस किलो का डिफरेंस है। Sparring Partner ले जाया जाता है अपने बराबर का, है ना, जो स्पीड के साथ, बराबर की स्पीड के साथ ट्रेनिंग कर सके। नहीं जी, मैंने तो कहा कि वो democracy for the people by the people होती है ना, wrestling for the Phogat sister than Bajrang Punia, by Phogat sister than Bajrang Punia. ये तो इनके, इन्होंने अपनी सुविधा के लिए ही ये सारी व्यवस्था बना रखी है। विनेश फोगाट प्रैक्टिस करेगी, बजरंग की घराली उसका Sparring Partner बन के जाएगी। अरे भैया, बीस तुम्हारे वजन की तो यार, तुम्हारे वजन के अगल बगल, जैसे तुम तिरपन किलो के तो कोई तीन चार किलो तुमसे वजन में ज्यादा, तुम्हारे बराबर की एक दो वजन ऊपर नीचे चालीस लड़कियां हैं इंडिया में जो जूनियर और सीनियर की मेडलिस्ट हैं नेशनल चैंपियनशिप में। हर वजन में चार होती है ना, उनमें से किसी बच्चे को ले जाती, किसी नए बच्चे को ले जाती, या किसी अपने से तगड़ी सीनियर को ले जाती, अपनी बहन को ले गई।
सरकारी खर्चे पे परिवार ट्रेनिंग कर रहा है, सरकारी खर्चे पे परिवार मौज ले रहा है। स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया पता नहीं क्यों ये जीजा साली की टीम से गवर्न हो रही है। मतलब हमारी ज़िंदगी का एक का मकसद है, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया का तो एक का ही मकसद है, इस जीजा साली की टीम को खुश रखना है। करो भाई। अच्छा, ये दोनों जीजा साली Asian चैंपियनशिप में भी नहीं जा रहे, चलो बढ़िया है। आने वाले समय में देखिए क्या होता है, कब आती है ओवरसाइट कमेटी और वो एमपीटी उषा वाली आईओए की एक और जांच, दो दो जांच पैरेलल चल रही थी, उनकी आज तक रिपोर्ट ही नहीं आई। चलिए हम भी देखते हैं साहब कब तक आप Wrestling federation of India और पूरी रेसलिंग को ये इस तरह से बर्फ में लगा के रखते हैं और SAI की ये मौज कितने दिन चलती है। मेडल्स की फसल कटेगी तब पता चलेगा। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। हमारी Dadda Ki Khari Khari, दद्दा की कड़वी कड़वी यूं ही चलती रहेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.